नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है राजस्थान की बड़ी खबरें। कृषि कानूनों के खिलाफ किसान आंदोलन के पिचासीवें दिन अलवर में भी किसानों ने ट्रेन रोककर प्रदर्शन किया। दोपहर 12 से शाम के 4 बजे तक दिल्ली से जयपुर व मथुरा रूट पर ट्रेन नहीं चल सकी, लेकिन शाम 4 बजे के बाद राजगढ़ व रेवाड़ी में कई घंटे खड़ी रही ट्रेन सुचारू हो गई है। इस बीच हजारों यात्रियों को परेशानी झेलनी पड़ी। अलवर में किसानों ने मालाखेड़ा और अजरका में रेलवे ट्रैक पर डेरा जमाए रखा था, जिससे दोपहर साढ़े बारह बजे तक किसानों के पटरियों पर आ जाने के कारण इंटरसिटी एक्सप्रेस ट्रेन को राजगढ़ स्टेशन पर रोक दिया गया। दिल्ली से जयपुर के बीच स्थित अलवर जंक्शन से ट्रेनों की आवाजाही रुकी रही, जिसके कारण ट्रेनों से जाने वाले यात्रियों को परेशानी होती रही। प्रशासन के मुताबिक मालाखेड़ा, राजगढ़ और रूपबास के पास भी ट्रेन को रोका जा सकता है। इस वजह से अलवर प्रशासन ने अजरका, खैरथल, हरसोली, अलवर, राजगढ़ में जीआरपी, आरपीएफ और स्थानीय पुलिस को तैनात कर रखा है। दोपहर 12 से शाम के 4 बजे तक 4 घंटे में 4 ट्रेन प्रभावित रही। इसमें प्रमुख रूप से इंटरसिटी एक्सप्रेस, मथुरा पैसेंजर और बरेली एक्सप्रेस ट्रेन शामिल है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत गुरुवार को अजमेर पहुंचे। यहां दरगाह के 809वें उर्स में कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनिया गांधी व पूर्व अध्यक्ष राहुल की तरफ से गहलोत ने चादर पेश की। जब गहलोत दरगाह पहुंचे तो पुलिस ने जायरीनों का प्रवेश रोक दिया था। दरगाह में पेश की जाने वाली ये चादर हैदराबाद में तैयार की गई है। इसे राबिया खान नाम की महिला ने अपने हाथों से बनाया है। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो ने गुरुवार को जयपुर पुलिस कमिश्नरेट में एक सहायक पुलिस निरीक्षक और उसके दलाल को एक लाख रुपए की रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। पकड़ा गया आरोपी एएसआई राधेश्याम यादव कमिश्नरेट के नॉर्थ जिले के विद्याधर नगर थाने में पदस्थापित है। वो अलवर जिले में मुंडावर तहसील के पड़ावा का रहने वाला है, जबकि गिरफ्तार हुआ दलाल मधुसूदन शर्मा है। वो E block bank colony Murlipura का रहने वाला है। एएसआई राधेश्याम ने दलाल मधुसूदन के मार्फत ही रिश्वत में पांच लाख रुपए की मांग की थी। कृषि कानूनों के खिलाफ किसानों के देशव्यापी रेल रोको आंदोलन का राजस्थान के छह जिलों में असर देखने को मिला। जयपुर, अलवर, बूंदी, कोटा, चूरू, हनुमानगढ़ में प्रदर्शनकारियों ने ट्रैक पर धरना देकर ट्रेनें रोकी। जयपुर के गांधीनगर स्टेशन पर प्रदर्शनकारियों ने मालगाड़ी रोक दी। इस दौरान प्रदर्शनकारी ट्रेन के इंजन पर चढ़ गए। आरपीएफ के जवानों ने प्रदर्शनकारियों को उतारा। अलवर में ट्रैक पर ट्रैक्टर खड़ा करके ट्रेन रोकी गई। होटल व बार में अब बियर प्रोसेसिंग प्लांट लगाया जा सकता है। लोगों को होटलों एवं बार में ताजा बियर मिल सकेगी। नई पॉलिसी के तहत होटल्स और बार में बियर प्रोसेसिंग प्लांट लगाने की अनुमति दी गई है। पॉलिसी में पर्यटन उद्योग को बढ़ावा देने के लिए नए प्रावधान किए गए हैं। आबकारी अधिकारी अदराम दहिया ने बताया कि नई पॉलिसी के तहत पर्यटन व रोजगार को बढ़ावा देने के लिए लाइसेंस धारकों को माइक्रो ब्रूवरी प्लांट लगा सकेंगे।
बसंत ऋतु की शुरुआत के साथ ही मौसम का मिजाज एक बार फिर बदला सा नजर आ रहा है। पत्तों की गड़गड़ाहट के साथ ही राजधानी की सड़कों पर इन दिनों पेड़ों की सूखी पत्तियां ऋतुओं के राजा पतझड़ के स्वागत में बिखरी हुई दिख रही हैं। शहर के जेएलएन मार्ग, टोंक रोड, मानसरोवर, वैशाली नगर सहित अन्य मार्गों पर इस तरह के नज़ारे दिख रहे हैं। समुद्र से आ रही नमी और तेज हवा से रात के तापमान में भी दो डिग्री तक की गिरावट देखने को मिल रही है। परिवहन सैनिक कल्याण व जिला प्रभारी मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास गुरुवार को उदयपुर पहुंचे। उनका यहां पहुंचने पर कांग्रेसजनों ने स्वागत किया तो जिला प्रशासन के अधिकारियों ने भी अगवानी की। खाचरियावास ने सुबह सर्किट हाउस में उदयपुर जिले के शहर व ग्रामीण क्षेत्रों से आए लोगों की जनसुनवाई करते हुए उनकी समस्याओं के आवेदन लिए। मंत्री ने बिना किसी रुकावट के अटके कार्यों को संबंधित अधिकारियों को निस्तारित करने के निर्देश दिए। जयपुर जिला उपभोक्ता आयोग प्रथम ने बहुराष्ट्रीय ऑनलाइन कंपनी के बेचे गए टैबलेट को ठीक नहीं करने को सेवा में गंभीर मानते हुए हर्जाने का आदेश दिया। रामनिवास डूडी ने उपभोक्ता अदालत में परिवाद पेश करते हुए बताया कि 14 जनवरी 2015 को फ्लिपकार्ट कंपनी से सोलह हजार नौ सौ रुपये देकर लेनोवो कंपनी का टैबलेट मंगवाया था। टैबलेट की स्क्रीन टूटने पर कंपनी के अधिकृत सर्विस सेंटर पर गए। वहां कहा गया कि टैबलेट का मॉडल नया होने के चलते ठीक नहीं किया जा सकता। पाइपलाइन के रखरखाव के चलते 21 फरवरी रात 8 बजे से 22 फरवरी रात 8 बजे तक कायलाना पंप हाउस एवं सुरपुरा फिल्टर हाउस, 21 फरवरी रात्रि 12 बजे से 22 फरवरी रात्रि 12 बजे तक चौपासनी फिल्टर हाउस एवं 22 फरवरी को सुबह 8 बजे से 23 फरवरी सुबह 8 बजे तक झालामंड फिल्टर हाउस पर शटडाउन रहेंगे। भारत निर्वाचन आयोग प्रदेश के सुजानगढ़, वल्लभनगर, राजसमंद और सहाड़ा सीट पर होने वाले विधानसभा उपचुनाव के लिए इसी महीने फरवरी के अंत तक चुनाव कार्यक्रम जारी कर सकता है। राज्य निर्वाचन विभाग से जुड़े अधिकारियों ने इस बात के संकेत दिए हैं। भारत निर्वाचन आयोग से मिले संकेतों के बीच राज्य निर्वाचन विभाग ने चारों विधानसभा क्षेत्रों में चुनावी तैयारियों को अंतिम रूप दे दिया है। जयपुर में हुक्का बार के खिलाफ लगातार कार्रवाई करने के बाद भी कैफे और रेस्टोरेंट्स में चोरी छुपे हुक्का पिलाया जा रहा है। बड़ी बात यह है कि गुपचुप हुक्के के कश खींचने के लिए कम उम्र के युवा ज्यादा रुपए चुकाने को तैयार हैं। ऐसे ही एक हुक्का बार के खिलाफ बजाज नगर पुलिस ने एक्शन लिया है। पुलिस ने टोंक रोड स्थित एक कैफे पर छापा मारा तो वहां से कई फ्लेवर के तंबाकू पदार्थ बरामद किए गए। पुलिस ने बताया कि कैफे में कई युवा बैठे थे, इनमें युवतियां भी शामिल थी। उनको चाय कॉफी के बीच ही डिमांड करने पर हुक्के की सर्विंग की जा रही थी। उदयपुर नगर निगम की बजट बैठक गुरुवार को शुरू हुई, लेकिन विपक्ष ने शुरू से ही भाजपा बोर्ड को निशाने पर लेते हुए हंगामा किया। महापौर गोविंद सिंह टांक की अध्यक्षता में बजट बैठक शुरू हुई, लेकिन कांग्रेस के पार्षदों ने मीडिया को बोर्ड बैठक में नहीं आने देने को लेकर विरोध करते हुए नारेबाजी शुरू कर दी। बैठक में विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष गुलाबचंद कटारिया, ग्रामीण विधायक फूल सिंह मीणा भी शामिल थे। बहिष्कार के बीच विपक्ष ने कहा कि काम स्मार्ट सिटी के ज्यादा चल रहे हैं तो उनके सीईओ को भी इस बैठक में बुलाना चाहिए।
सूफी संत गरीब नवाज ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती की दरगाह पर राज्यपाल कलराज मिश्र की ओर से चादर पेश कर श्रद्धांजलि अर्पित की गई। ख्वाजा साहब के 809वें सालाना उर्स के मौके पर राज्यपाल मिश्र ने देश और प्रदेशवासियों के सुखद स्वास्थ्य के साथ खुशहाली, समृद्धि और संपन्नता की दुआ की है और देश दुनिया से आ रहे जायरीनों को मुबारकबाद दी है। प्रदेश में दिव्यांगों को आरक्षण की मांग एक बार फिर उठने लगी है। इस बार विधायकों ने केंद्र और राज्य सरकार को पत्र लिखकर नोटरी पब्लिक में दिव्यांग अधिवक्ताओं को आरक्षण देने की मांग की है। इन विधायकों का कहना है कि विधि विभाग के तहत नोटरी पब्लिक का पद अपेक्षाकृत कम भागदौड़ का होता है और बैठे-बैठे ही इस पद की जिम्मेदारी को बिना किसी परेशानी के पूरा किया जा सकता है, इसलिए ये पद दिव्यांग अधिवक्ताओं के लिए उपयुक्त माना जा सकता है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। धन्यवाद।